नमस्कार दोस्तों, Daily GK IQ Study में आपका स्वागत है। आज मनोविज्ञान की अगली कक्षा में अधिगम के सिद्धांत का अध्ययन करेंगे, जिसमें उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत और गेस्टाल्ट सिद्धांत प्रमुख रहेंगे। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें और इस वीडियो को पूरा आगे कंप्लीट देखें। तो अब स्टार्ट करते हैं अधिगम के सिद्धांत। तो अधिगम के प्रमुख सिद्धांत इस प्रकार है: उदारवादी और संज्ञानवादी सिद्धांत। उदारवादी सिद्धांत के समर्थक है पावलोव, स्किनर, थार्नडाइक और संज्ञानवादी सिद्धांत के वर्दीमर, कुर्ट लेविन। उदारवादी सिद्धांत पुनर्बलन, अनुक्रिया, उद्दीपक अभिप्रेरणा को महत्व देता है और संज्ञानवादी सिद्धांत संवेदना, बुद्धि, प्रत्यक्षीकरण को महत्व देता है। उदारवादी अधिगम यंत्रवत होता है और संज्ञानवादी अधिगम यंत्रवत नहीं होता है। उदारवादी अधिगम धीरे धीरे होता है और संज्ञानवादी अधिगम अचानक होता है। अब प्रमुख सिद्धांतों के बारे में अध्ययन करते हैं। पहला है उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, जिसके प्रतिपादक है थार्नडाइक, अमेरिका में। एक 1913 में इसने यह सिद्धांत प्रतिपादित किया। दूसरा है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, जिसको शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत भी कहते हैं। इसका प्रतिपादक है पावलोव, रूस से संबंधित है। इसको 1904 में प्रतिपादित किया। तीसरा सिद्धांत सूझ एवं अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, जिसको गेस्टाल्टवाद का सिद्धांत भी कहा जाता है। इसके प्रतिपादक वर्दीमर, जो जर्मनी के निवासी है। इन्होंने 1920 में यह सिद्धांत दिया। अगला सिद्धांत है सामाजिक अधिगम सिद्धांत, जिसके प्रतिपादक है अल्बर्ट बंडूरा, 1966 में दिया। अगला सिद्धांत जेरोम ब्रूनर का संरचनात्मक सिद्धांत, इसके प्रतिपादक जेरोम ब्रूनर। अगला सिद्धांत है पुनर्बलन, प्रबलन या सबलीकरण का सिद्धांत, जिसको क्लार्क हल ने दिया। अगला है अनुभवजन्य अधिगम सिद्धांत, जो कार्ल रोजर्स ने दिया। अब इन सिद्धांतों की विस्तृत रूप में व्याख्या के रूप में अध्ययन करते हैं। तो पहला है उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत। इस सिद्धांत का प्रतिपादन अमेरिकी मनोवैज्ञानिक ए एल थार्नडाइक ने 1913 में किया था। थार्नडाइक प्रमुख अमेरिकी मनोवैज्ञानिक है, जिनका कार्यकाल 1874 से उन्नीस सौ उनचास है। यह एक प्रसिद्ध पशु मनोवैज्ञानिक, प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक, प्रकार्यवादी व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक भी कहा जाता है। प्रथम मानव व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है। इनकी प्रमुख पुस्तक है Education Psychology.
1911 में इन्होंने एनिमल इंटेलिजेंस नामक पुस्तक लिखी। इस सिद्धांत के प्रतिपादन के लिए थार्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया। एक बार दोबारा आप रिवीजन के तौर पर देख लेते हैं। इस सिद्धांत का प्रतिपादन अमेरिकी मनोवैज्ञानिक एल थार्नडाइक ने किया 1913 में किया। थार्नडाइक अमेरिका के निवासी थे। प्रथम पशु प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक, पराकाय व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक, प्रथम मानव व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक। इनकी पुस्तक है Education Psychology. 1911 में उन्होंने एनिमल इंटेलिजेंस नामक पुस्तक लिखी। इस सिद्धांत के प्रतिपादन के लिए थार्नडाइक बिल्ली पर प्रयोग किया। अब इस सिद्धांत के अन्य नाम: सीखने का सिद्धांत, सीखने का संबंध या बंध सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, उद्दीपन प्रतिक्रिया निर्माण सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत, संयोजनवाद का सिद्धांत, उत्तेजक प्रतिक्रिया सिद्धांत, ऐसा थ्योरी, बॉन्ड थ्योरी, नैमित्तिक अनुबंध सिद्धांत। यह इस सिद्धांत के प्रमुख उपनाम है। नेक्स्ट चलते इस नियम की व्याख्या क्या करते हैं। इस नियम के अनुसार जब प्राणी के समक्ष कोई उद्दीपक उपस्थित होता है तब वह उसके प्रति अनुक्रिया करता है। परिणाम परिणाम संतोषजनक प्राप्त होने पर वह अनुक्रिया उद्दीपक के साथ जुड़ जाती है। यह सिद्धांत करके सीखने पर बल देता है। अगला है, किसी लक्ष्य के प्रति होने वाली क्रिया को अनुक्रिया कहते हैं। मतलब सामने किसी के प्रति क्रिया करते हैं उसी को अनुक्रिया कहते हैं। इंद्रियों से प्राप्त होने वाला प्रथम ज्ञान संवेदना होता है। हमारी इंद्रियां पांच है, उन्होंने से प्राप्त होने वाला ज्ञान संवेदना होता है। अगला है, अनुक्रिया करके उद्दीपक प्राप्त होने पर ही संबंध होता है तथा इस प्रकार के बंधन को अनुबंधन कहते हैं। अगला है, थार्नडाइक ने नैमित्तिक अनुबंधन को समस्या समाधान पैटर्न बुल द्वारा सीखना कहा है। अब इस सिद्धांत को एक बक्से के प्रयोग के अनुसार समझते हैं। एक प्रयोग में थार्नडाइक ने एक भूखी बिल्ली को एक बक्से में बंद किया था जो एक खटके के दबने से खुलता था। बक्से के बाहर मछली रख दी गई थी। बाहर रखी हुई मछली ने भूखी बिल्ली के लिए उत्तेजक का कार्य किया, जिससे बिल्ली सक्रिय होकर मछली पाने के लिए प्रतिक्रिया करने लगी। वह बाहर निकलने का प्रयास करने लगी। एक बार बिल्ली का पंजा संयोग से खटके के ऊपर पड़ गया, फलतः वह बाहर आ गई। थार्नडाइक ने इस प्रयोग को लगभग कई बार या सौ बार दोहराया और एक समय ऐसा आया कि बिल्ली को बक्से में बंद होने के बिना वह किसी टूटी के खटके को दबाकर बक्से का दरवाजा खोलने लगी।
ये देखो, ये इसने एक बक्से के द्वारा इसका प्रयोग किया है। बक्से के एक लीवर था, इस लीवर को दबाने से खटका खुलता था, तो बिल्ली ने सीखने के बाद उसको बहुत आसानी से खोलने लगी। इस प्रयोग में चालक भूख है, उसका लक्ष्य भोजन मछली है और अवरोध लोहे की सलाखें हैं। नेक्स्ट है, थार्नडाइक के अनुसार भूख एक उद्दीपन ना होकर एक स्वाभाविक उत्तेजना या चालक है, जबकि भूखी बिल्ली द्वारा उछल कूद करना स्वाभाविक अनुक्रिया है और भोजन की गंध एक उद्दीपक है। उन्होंने भूख को एक स्वाभाविक उत्तेजना बताया है या चालक बताया है और उछल कूद करना एक स्वाभाविक अनुक्रिया है और जो भोजन की गंध होती है उन्होंने एक उद्दीपक बताया है। थार्नडाइक ने बिल्ली, चूहा और खरगोश पर प्रयोग किया। अब आगे थार्नडाइक के मुख्य नियम। इस प्रयोग के पश्चात थार्नडाइक ने सीखने के क्षेत्र में तीन मुख्य नियमों का प्रतिपादन किया, जिसमें तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम। जिसमें पहला है तत्परता का नियम। तत्परता का नियम को तैयारी का नियम, प्रेरणा का नियम, मानसिक तैयारी का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार यदि कोई बालक किसी अधिगम क्रिया के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं है तो उसे अधिगम की दर कम होती है, और यदि वह सीखने के लिए मानसिक रूप से तैयार है तो उसका अधिगम श्रेष्ठ होता है। मतलब ये अगर बालक किसी में रुचि लेता है तो उस अधिगम को जल्दी सीख पाता है, अगर उसको किसी सीखने की रुचि कम है तो वह उसको कम सीख पाता है। आगे इस नियम से आशय कि जब प्राणी किसी कार्य को करने के लिए तैयार होता है तो वह प्रक्रिया उसे आनंद प्रदान करती है, और अगर वह कार्य नहीं करता है तो उसे तनाव उत्पन्न उस क्रिया के माध्यम से हो रहा है। आगे है, जब वह सीखने को तैयार नहीं होता है और उसे सीखने तो बाध्य किया जाता है तो उसके अंदर तनाव या गुस्से का अनुभव प्रकट होता है। रुचिकर कार्य करने के लिए प्राणी अधिकतर आनंद की अनुभूति की प्राप्ति करता है और अरुचि कार्य हो तो वह हमेशा असंतोष की भावना जागृत करता है। मतलब अगर व्यक्ति किसी बालक को या व्यक्ति को किसी कार्य के लिए रुचि होगी तो उसमें आनंद प्राप्त होगा और वो अधिगम प्राप्त होगा, और अगर उसकी रुचि नहीं है, बस जबरदस्ती सीखता है तो उसे अधिगम कम प्राप्त होगा।
आगे तत्परता के नियम का कक्षा शिक्षण। कक्षा शिक्षण नियम का क्या महत्व है, किस प्रकार होना चाहिए। एक शिक्षक को कक्षा कक्ष में शिक्षण कराने से पहले बच्चों को मानसिक रूप से सीखने के लिए तत्पर करना चाहिए। वुडवर्ड ने इसे मानसिक तैयारी का नियम भी कहा है। मतलब शिक्षक को कक्षा में जाने से पहले बच्चों को पढ़ाने के लिए उसको तैयार करना चाहिए बच्चों को। आगे, जब छात्र छात्र जब तक किसी ज्ञान को प्राप्त करने के लिए मानसिक रूप से तैयार ना हो जाए तब तक उन्हें उस चीज़ के लिए बात नहीं कर, कराना चाहिए, ज़बरदस्ती नहीं कराना चाहिए, क्योंकि ज़बरदस्ती कार्य कराने से छात्रों की शक्ति का दुरुपयोग होता है और वह उन्हें सीखने की भावनाओं का दमन करता है, क्योंकि इस नियम को मानसिक तत्परता का नियम कहा जाता है। जैसे घोड़े को तालाब पर तो ले जाया जा सकता है, लेकिन उसको पानी पीने के लिए बाध्य नहीं किया जा सका। घोड़े को जब अपनी स्वयं पिएगा तभी वह पानी पिएगा, जबरदस्ती पानी नहीं पिएगा। आगे दूसरा नियम है अभ्यास का नियम। इस नियम को उपयोग अनुप्रयोग का नियम भी कहते हैं। व्यक्ति जिस क्रिया को बार बार करता है उसको शीघ्र ही सीख जाता है तथा जिस क्रिया को छोड़ देता है या बहुत समय तक नहीं करता उसे वह भूलने लगता है। जैसे गणित के प्रश्न हल करना या टाइप करना, साइकिल चलाना। अगर इनको बार बार रिपीट नहीं करेंगे तो इनको धीरे धीरे भूल जाएंगे। आगे है, इस नियम के अनुसार उद्दीपन अनुक्रिया को बार बार घटित होने पर इसे दोनों के मध्य दृढ़ संबंध होने की भावना बढ़ती है, लेकिन केवल अभ्यास से ही सीखने की प्रक्रिया में वृद्धि संभव नहीं है। जब तक कि अभ्यास के साथ साथ बालक को अभ्यास के परिणाम या प्रगति का ज्ञान नहीं किया जाता। अतः सीखी जाने वाली सामग्री अर्थपूर्ण हो और उसका बार बार अभ्यास करवाया जाए और उन्नति का ज्ञान दिया जाए तो अधिगम में वृद्धि होगी। आगे अभ्यास के नियम को दो भागों में बांटा गया है। तो पहला है उपयोग का नियम, दूसरा है अनुप्रयोग का नियम। तो पहला पढ़ते हैं उपयोग का नियम। इस नियम के अंतर्गत ये बताया गया है कि जब व्यक्ति किसी को किसी कार्य को बार बार करता है तो वह उस कार्य को जल्दी सीख जाता है, और जब किसी स्थिति या प्रतिक्रिया में परिवर्तन डालने वा, लाए जाने वाले संबंध बना दिए जाए और यदि अन्य वस्तुओं को इस प्रकार रखा जाए तो इसमें संबंध की शक्ति बढ़ती है। किसी व्यक्ति को अगर कोई कोई कार्य बार बार करा कराते हैं तो वह उस कार्य को जल्दी सीख पाता है।
आगे दूसरा है अनुप्रयोग का नियम। जब हम किसी कार्य को दोहराना बंद कर दे या उसको करना बंद करते तो हम उसको धीरे धीरे उस चीज़ को भूलने लगते हैं। इसे ही अनुप्रयोग का नियम कहते हैं। जब स्थिति और प्रतिक्रिया में लंबी अवधि तक कोई परिवर्तन लाने वाला संबंध नहीं बनाया जाता है तो इस संबंध की शक्ति क्षीण होता जाती है। धीरे धीरे हम उसको भूलना लग जाते हैं। जब कोई कार्य नहीं करते तो उस कार्य को धीरे धीरे भूलने लग जाते हैं। अब यह अभ्यास का नियम और कक्षा शिक्षण। इस नियम के अनुसार बालकों को सिखाई जाने वाली क्रिया को धारण को धारण करने के लिए उसे पर्याप्त अभ्यास कराना जरूरी होता है। मतलब उसको सीखने के लिए उसको पर्याप्त अभ्यास कराना जरूरी होता है किसी भी कार्य को। आगे है कक्षा कक्ष में पढ़ाई के विषय वस्तु का मौखिक अभ्यास कराया जाए। अभ्यास के नियम के अनुसार कक्षा कक्ष में पढ़ाई की विषय वस्तु का मौखिक अभ्यास भी जरूर कराना चाहिए। तीसरा नियम है प्रभाव या परिणाम का नियम। परिणाम के नियम को संतोष और असंतोष का नियम भी कहते हैं। इस नियम से तात्पर्य है कि प्राणी उन क्रियाओं को शीघ्र सीख लेता है जिनके करने से उसे संतोष या आनंद मिलता है। इससे उसे और अधिक क्रिया करने की प्रेरणा मिलती है, वह अधिक कार्य करने लगता है। इसके विपरीत यदि क्रिया के परिणाम कष्टदायी होते हैं तो बालक उन्हें पुनः नहीं करना चाहता, वह धीरे धीरे उनको भूलने लगता है। इसलिए उद्दीपक और अनुक्रिया का संबंध उसके प्रभाव के आधार पर कमजोर या मजबूत बनता है। अगर किसी कार्य को करने के लिए उसको उसका फल अच्छा मिलता है तो उसको बार बार करता है, और यदि इसका विपरीत प्रभाव पड़ता है तो उस कार्य को धीरे धीरे भूलने लगता है। आगे यदि किसी कार्य को करते समय सकारात्मक परिणाम प्राप्त होते हैं तो छात्र की अभिलाषा बढ़ती है, उसकी इच्छा जागृति बढ़ती है, जिससे अधिगम श्रेष्ठ होता है। लेकिन यदि किसी कार्य करते समय नकारात्मक परिणाम प्राप्त होते हैं तो अधिगम दर गिर जाती है। उपलब्धि तथा अभिप्रेरण प्रभाव के नियम के अंतर्गत ही आती है। आगे सफलता से बढ़कर कोई पुरस्कार नहीं, यह प्रभाव का नियम ही है। अब थार्नडाइक ने मुख्य नियम के अलावा पांच गौण नियम भी उन्होंने दिया, जिनमें बहु अनुक्रिया का नियम, अभिवर्ती या मनोवर्ती का नियम जिसको मानसिक विन्यास का नियम भी कहते हैं, आंशिक क्रिया का नियम, सादृश्य अनुक्रिया का नियम, आत्मीकरण का नियम, साहचर्यात्मक स्थानांतरण का नियम जिसको संबंधी परिवर्तन नियम भी कहते हैं।
अब आगे है बहु अनुक्रिया का नियम। अब इनको डिटेल से पढ़ते हैं। जब हम कोई नया कार्य करना सीखते हैं तब हम उसके प्रति अनेक बार विभिन्न प्रकार की प्रतिक्रिया करते हैं। प्रयत्न भूल का सिद्धांत इसी पर आधारित है। मतलब हम जब जब भी कोई नया कार्य करेंगे तो उसके प्रति अनेक विभिन्न प्रकार की प्रतिक्रिया करते हैं। अब बहु अनुक्रिया का नियम प्रयत्न या भूल सिद्धांत पर आधारित है। अगला है अभिवर्ती या मनोवर्ती का नियम। यदि हम किसी कार्य को करने के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं होते तो या हम उसे रोकने में असफल होते हैं या अनेक त्रुटियां करते हैं या बहुत विलंब से करते हैं। और किसी भी कार्य को करते समय यदि सकारात्मक दृष्टिकोण हो तो हम उसे शीघ्र सीखते हैं, और यदि नकारात्मक दृष्टिकोण है तो अधिगम की दर मंद हो जाती है अथवा सीखने में देरी होती है। मतलब मानसिक पर आधारित है। अगर दिमाग को अपन को कोई कार्य अच्छा लगेगा तो मुझे बहुत जल्दी सीख पाते हैं, और यदि उसको सीखने में आनंद संतोष नहीं मिल पाता तो हम उसको बहुत धीरे धीरे सीख पाते हैं। अगला है आंशिक क्रिया का नियम। हम जिस कार्य को करना चाहते हैं उसे छोटे छोटे भागों में विभाजित कर लेते हैं तथा कार्य को शीघ्रता एवं सुगमता से पूर्ण करते हैं। इस सिद्धांत के अनुसार हम किसी कार्य के छोटे छोटे भागों में बांट देते हैं, जैसे किसी लेसन को छोटे छोटे पार्टों में बांट कर सीखते हैं। यह सिद्धांत अंश से पूर्व की ओर, सूक्ष्म स्थूल की ओर है। अगला है आत्मीकरण का नियम। हम जो भी नया ज्ञान प्राप्त करते हैं उसका आत्मीकरण या उसे आत्मसात कर लेते हैं। यही कारण है कि जब हम शिक्षक बालकों को नई बात सिखाता है तब उसका पहले से लिखी हुई बात से संबंध स्थापित कर लेते हैं। यह सिद्धांत ज्ञात से अज्ञात की ओर, पहले से कोई ज्ञात चीज हो फिर नई चीज को सीखता, इसी सिद्धांत पर आधारित है। सादृश्य का नियम पूर्व अनुभव पर आधारित होता है। अगला है साहचर्यात्मक स्थानांतरण का नियम। यदि अधिगम की परिस्थितियां समान हो तो एक अधिनियम क्रिया के साथ दूसरा अधिगम भी किया जा सकता है, अर्थात एक कार्य के साथ दूसरा कार्य भी सीखा जा सकता है। थार्नडाइक के नियम की विशेषताएं।
अधिगम में प्रयास एवं भूल समाहित रहता है। अधिगम अनुबंधन का परिणाम है। अधिगम में समय लगता है, अधिगम अचानक नहीं होता। अधिगम संज्ञान पर आधारित नहीं होता है। मन बुद्धि बालकों को अधिक महत्व, क्योंकि इसमें धीरे धीरे अधिगम होता है तो मन बुद्धि बालकों के लिए उपयोगी है। यह सिद्धांत आर्किमिडीज सिद्धांत पर आधारित है। अभिप्रेरणा को सिखाने की अमूल्य प्रतिक्रिया माना है। थार्नडाइक ने सबसे अधिक महत्व प्रभाव के नियम को दिया है। अब इस नियम का क्या क्या महत्व रहा है? विद्यार्थी किसी कार्य को करके सीखता है। इस नियम के अनुसार अनुभव से सफलता प्राप्त करना सीखता है। विद्यार्थी निराशा से आशा की ओर बढ़ता है। विद्यार्थी असफलता से सफलता की ओर बढ़ता है। एक बालक रिक्तियां न होते हुए भी नौकरी की सघन तैयारी करता है। यह अनुक्रिया उद्दीपक से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ को लाइक और शेयर जरूर करें, और अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। और अगले क्लास में पढ़ेंगे अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत।